Hello everyone, welcome in Shri Ram tutorial. आज जो है हम लोग अगर देखिए, सबसे पहले अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंडों तक शेयर करें ताकि उन तक भी ये जानकारियाँ पहुँच सके। आज देखिए, आज जो हम लोग IPC एक्ट जानते होंगे और CrPC क्या होता है, IPC और CrPC के बारे में पढ़ेंगे। जैसे देखिए, आप अपने आसपास के न्यूज़पेपर, टीवी चैनल, कई न्यूज़ मीडिया के तरह तरह से आपको पता चलता होगा कि आपराधिक गतिविधियों के बारे में सुनते होंगे कि रेप हो, रेप की है, कांड हो, हत्या हो, चोरी हो, डकैती हो, साइबर क्राइम हो, ये सारे अपराध करने वाले अपराधी को सजा देने के लिए देश में अलग-अलग कानून होते हैं। जैसा कि जैसा कि हम लोग अपने प्यारे भारत में रहते हैं, भारत के नागरिक होने के नाते हम लोग का भी अधिकार है कि कानून के बारे में जाने, अपने कानून, अपने देश के कानून के बारे में जानना बहुत ही इम्पोर्टेंट है हम लोगों के लिए। साथ ही साथ इसे पढ़ना भी जरूरी है क्योंकि एग्जाम में इससे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, स्पेशली यूपीएसआई कर यूपीएसआई के एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए आज जो हम लोग शुरू करेंगे, IPC पहले जानते हैं क्या होता है। IPC इसको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं इंडियन पेनल कोड, इस इंग्लिश में कहते हैं इंडियन पेनल कोड। इसका हिंदी क्या होता है? हिंदी में कहा जाता है भारतीय दंड संहिता। तो लिख लीजिए इंडियन पेनल कोड, भारतीय भारतीय दंड संहिता। अब देखिए ये क्या होता है। अब बात है 1833 ईस्वी के, जब चार्टर एक्ट आया था। बात है 1833 ईस्वी की, जब चार्टर एक्ट आया था, उसके बाद 1834 ईस्वी में, 1834 ईस्वी में पहला कानून आयोग बना। तो देखिए थोड़ा थोड़ा पॉइंट पे गौर करेंगे। जैसे यहाँ पे अभी बोले 1834 ईस्वी में पहला कानून आयोग बना, तो हम लोग याद रखेंगे कि पहला कानून आयोग कब बना, तो 1834 ईस्वी में। ये क्लियर है। और देखिए इसके अब इससे एक और क्वेश्चन आएगा कि और इसके पहले कानून आयोग के चेयरमैन कौन थे? चेयरमैन कौन थे? लॉर्ड मैकाले।
लॉर्ड मैकाले कानून, लॉर्ड मैकाले जो थे कानून आयोग के पहले चेयरमैन थे। इसके बाद देखिए, जब तो जब पहला कानून आयोग बना तो उसके सिफारिश पे, पहला कानून आयोग के सिफारिश पे IPC को बनाया गया। पहला कानून आयोग के सिफारिश पे ये IPC जो है उसको बनाया गया। अंग्रेजी शासन में 6 अक्टूबर, अंग्रेजी शासन में 6 अक्टूबर 6 अक्टूबर 1860 ईस्वी में 1860 ईस्वी में यह पहली बार संसद में यह कानून पास हुआ। इसके बाद अठारह ईस्वी में, अठारह सौ 1860 में तो ये संसद में कानून पास हुआ। इसके बाद जो है अठारह, दो साल बाद अठारह ईस्वी में पूरी तरह से लागू कर दिया गया। इस कानून को अठारह ईस्वी में पूरी तरह से लागू कर दिया गया। उस टाइम ये कानून जो था अंग्रेज पे भी लागू था। अब चलिए, उसके बाद जब भारत जब भारत आजाद हुआ तब भारत का भी विभाजन हुआ। तब भारत आजाद आजाद होने पर भारत ने IPC कानून को अपनाया। तब ये IPC कानून को अपनाया और इसमें कई सारे संशोधन किए गए, कई सारे इसमें सुधार किए गए। उस समय IPC इंडियन पेनल कोड देश का सबसे बड़ा क्रिमिनल लॉ था। देश का सबसे बड़ा क्रिमिनल लॉ कौन सा था? तो इंडियन पेनल कोड, याद याद रखेंगे। और देखिए, देश के सभी नागरिक पर लागू था ये कानून जो है, देश के सभी नागरिक पे लागू है, हम हम पे भी लागू है, आप लोगों पे भी लागू है, जितने भी देश के नागरिक हैं सभी पे ये कानून लागू होता है। अब जानते हैं हम लोग कि IPC कानून क्यों लागू किया गया। अब देखिए, ये कानून को लागू करने का कारण क्या था, काहे इसको लागू किया गया। IPC को देश के देश में इसलिए लागू किया गया ताकि पूरे देश में अपराधी के लिए एक जैसा कानून बने। पूरे देश में अपराधी के लिए एक जैसा कानून बनना चाहिए, इसलिए इस कानून को लागू किया गया। तो IPC बेसिकली बेसिकली यही निर्धारित करता है कि जुर्म के लिए क्या सजा होना चाहिए। ये IPC जो है, अब इससे ये निर्धारित होता है कि अगर कोई चोरी किया है, कोई अगर किसी का अपराध किया है या किसी का बलात्कार किया है, तो उसको IPC से ये निर्धारित होता है कि उसको क्या सजा होना चाहिए, उसको कितना दंड देना चाहिए।
IPC में यही देखिए, तो इसको समझते हैं। IPC बेसिकली पूरे देश के क्राइम कैटेगरी, क्राइम को कैटेगरी करता है कि किस किस तरह का अपराध होता है और उन अपराधों पर, उन अपराधों के लिए क्या-क्या सजा होनी चाहिए। तो IPC में कुल तेईस चैप्टर होते हैं, तेईस चैप्टर होते हैं और 511 जो है क्या होते हैं, सेक्शन होते हैं, जिसको हम लोग हिंदी में धारा कहते हैं। 511 सेक्शन यानी 511 धारा होते हैं। अब देखिए IPC को, तो देखिए IPC क्या होता है, IPC defence define offence and provide punishment for it. IPC एक प्रकार का सब्सटेंसिव, सब्सटेंटिव लॉ है, यानी कि मौलिक कानून है। अब देखिए मौलिक कानून, मौलिक कानून के समझने का दो तरीका है। अब हम लोग मौलिक कानून समझते हैं, IPC तो समझ लिए, अब मौलिक कानून क्या होता है उसको समझते हैं। मौलिक कानून दो तरीके से हम लोग समझेंगे। पहला क्या होता है, सिविल लॉ। पहला होता है, पहला सिविल लॉ होता है और दूसरा होता है आपका, पहला सिविल लॉ और दूसरा होता है क्रिमिनल लॉ। क्रिमिनल लॉ। अब देखिए इस सिविल लॉ को हम लोग दीवानगी मामले कहते हैं, दीवानी मामले, हिंदी में क्या कहते हैं, दीवानी मामले। सिविल लॉ को हम लोग हिंदी में कहते हैं दीवानी मामले और इसको क्या कहते हैं, क्रिमिनल लॉ को फौजवादी, फौजवादी मामले। अब यहां तक समझ गए। अब इसके बाद जो है एक सिंपल वे में यह कानून क्राइम के बारे में बताता है कि किस क्राइम के लिए क्या सजा होना चाहिए और कितना जुर्माना होना चाहिए। अब देखिए ये तो बता दिया कि अब हम लोग को पता कैसे, यानी पुलिस को पता कैसे चलेगा कि ये कानून जो, ये जुर्म जो है कौन आदमी किया है नहीं किया। अब ये पता कैसे चलेगा तो कोई अपराधी है कि नहीं है उसके पता, उसको पता करने के लिए एक CrPC को लाया गया। CrPC, CrPC को इसी के लिए लाया गया। CrPC क्या होता है? CrPC होता है कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीड्यूर। अब देखिए इसको हिंदी में कहते हैं दंड प्रक्रिया संहिता। यह कानून जो है 1973 में पारित किया गया। यह कानून जो है CrPC 1973 ईस्वी में इसको पारित किया गया।
पारित किया गया। 1973 ईस्वी में इस कानून को पारित किया गया। अब देखिए, किसी भी प्रकार के अपराध होने के बाद दो प्रकार की प्रक्रिया होती है। दो प्रकार की प्रक्रिया होती है। इससे पुलिस किसी अपराधी की जांच करता है, जांच करने के लिए अपनाती है। अब कोई भी पुलिस होती है तो उसको उसको तो पता नहीं रहता है कि यही अपराध किया है, तो वो पहले जांच करती है, उसके खिलाफ जांच करती है, उसके बाद सबूत इकट्ठा करती है और उससे पूछताछ करती है। तो देखिए, इस दो तरीके से जांच करती है। पहला, जिसके साथ अपराध हुआ है उसका जांच, उसकी जांच करने के लिए। CrPC किस लिए बना गया है? दो तरीके की जांच करने के लिए। पहला, जिसके साथ साथ अपराध हुआ है उसकी जांच करने के लिए, और दूसरा, जिसने अपराध किया है उसकी जांच करने के लिए। अब देखिए, CrPC में मेन तीन पॉइंट आता है। CrPC को समझ लिए हम लोग। अब CrPC में जानते हैं मेन तीन पॉइंट क्या होता है। पहला देखिए, इसमें होता है इन्वेस्टिगेशन, पहला क्या होता है? इन्वेस्टिगेशन ऑफ क्राइम। और दूसरा पॉइंट इसमें क्या होता है? दूसरा पॉइंट होता है treating of suspect, treating of suspect. और तीसरा क्या होता है? तीसरा होता है collection of evidence, collection of evidence. अब देखिए, CrPC में यही मेन तीन पॉइंट होता है, जिसके CrPC को लाने का मेन यही तरीका था। पुलिस CrPC के तहत यही जांच करती है। पहला क्या जांच, इन्वेस्टिगेशन ऑफ क्राइम। पहले तो ये जांच करती है कि क्राइम हत्या का है या बलात्कार का है या डकैती का है या चोरी का है या किस चीज का है। और दूसरा, अगर उसमें किसी पे शक होता है तो उसको ट्रीटिंग ऑफ सस्पेक्ट के तहत उसका जांच किया जाता है कि वो उस अपराध में शामिल है या नहीं। अब देखिए, जब ये दोनों हो जाता है तो लास्ट में आपका आता है कलेक्शन ऑफ एविडेंस। तो इसमें क्या होता है कि सबूत जुटाती है पुलिस किसी अपराध के खिलाफ कि ये इस व्यक्ति ने इस अपराध किया है, उसके बाद उसको कोर्ट के तहत कोर्ट में पेश किया जाता है और पुलिस की तरफ से ये बताया जाता है कि इस, इस व्यक्ति ने इस अपराध किया है, मेरे पास ये इनके खिलाफ ये सबूत है। ये था आज हम लोग जाने IPC और CrPC के बारे में। नेक्स्ट डे मिलते हैं कुछ और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।